जब रोम जल रहा था तो नीरो बांसुरी बजा रहा था आज जब देश कोरोना संक्रमण की भट्टी में जल रहा है तो मोधी जी चुनाव प्रचार में दीदी ओ दीदी के गीद गार है केंद्री कॉंग्रेस वरकिंग कमेटी के सदस तथा आउट रीच एंड कोडिनेट कमेटी के उत्तर प्रदेश के प्रभारी श्रीप प्रमोध तिवारी ने कहा तिवारी जी ने कहा कि उत्तर प्रदेश के कैबिनेट मंत्री ने अपरमुखि सचिव प्रमुख सचिव चिकिस्ता एवं स्वास्त उत्तर प्रदेश शासन को पत्र लिखकर अपनी व्यवस्ता एवं पीड़ा व्यक्त करते हुए कहा है कि कोरोना से संक्रमित मरीजों को ना ना तो उन्हें समय पर एंबुलेंस मिल रही है तथा ना परियाप्त टेस्टिंग हो रही है और ना ही अस्पतालों में मरीजों का दाखिला हो पा रहा है। उत्तर परदेश में कोरोना से निपटने की ये कहानी है जो परदेश सरकार के दावों को स्वयम बया कर रही है। योगी सरकार कोरोना के नियंतरण में उत्तर परदेश में पूरी तरह असफल है। कैबिनेट मंतरी का बयान पूरे कैबिनेट की अभिव्यक्ति माना जाता है, जब तक कि उसका खंडन ना हो जाए, कैबिनेट मंतरी ने परदेश की राजधानी लखनों के इस्तिती बयान किये, अता सहच की अंदाजा लगाया जा सकता है कि परदेश के दूरस्त अंचलों की यस्तिती क्या होगी मोहन लाल गंज, लखनओं के सांसथ श्री कौशल किशोर ने भी सुविकार किया है कि लखनओं में कोरोना नियंतरन के बाहर हो गया है कई हजार परिवार कोरोना की चपेट में हैं और शमसान घाटों पर लाशों के ढेल लगे हुए है वैश्विक महामारी कोरोना अपने विबस रूप में पूरे देश में बिमारी और मौत को तांडफ कर रही है इस समय देश कोरोना के अब तक के सबसे खतलनाक दौर से गुजर रहा है देश में बड़े और छोटे शहरों सहीद जहां भी कोरोना की टेस्टिंग हो रही है वहाँ कोरोना संक्रमितों की संख्या दिन पती दिन बढ़ती जा रही है पिछले चार दिनों से देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या डेर लाग से ज़ादा आ रही है ये हालात तब हैं जब वैग्यानिकों एवं चिकिस्टकों के अनुसार कोरोना का पीक आना अभी बाकी है जो अगले कुछ दिनों बाद आएगा देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या पिछले 24 घंटों में 1,85,248 पर पहुँच गई है तथा उत्तर प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की संख्या पिछले 24 घंटे में 15,000 से अधिक हो गई है कोरोना की विभस्ता का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि उत्तर प्रदेश का सरवादिक सुरक्षित मुख्यमंत्री सचिवाले भी कोरोना की चपेट में है और आदर्नी मुख्यमंत्री जी को स्वयम आइसोलेट होना पड़ा केवल प्रियाग राज में ही एक दिन में 21,042 से अधिक कोरोना संक्रमित मरीज मिले है भारत देश कोरोना संक्रमितों की रैंक में पूरी दुनिया में नंबर दो पर है परंतु सचाई इस से ठीक विपरीथ है क्योंकि ग्रामी रांचल में बहुत सी जगों पर कोरोना की टेस्टिंग हो ही नहीं रही है लोग या तो कोरोना से संक्रमित हो रहे हैं या ठीक हो रहे हैं अथवा फिर भी उनकी मौत हो रही है भारती जंता पार्टी ने नारा दिया था कि मोधी है तो मुमकिन है आज आदर्नी मोधी जी ने वो कर दिखाया है जो अब तक आजाद भारत में कभी नहीं हुआ था कोरोना की विवस्ता का अंदाज इसी बात से लगाया जा सकता है कि अभी तक देश में अस्पतालों में कभी भी इतनी लंबी लाइन वेटिंग लिस्ट नहीं हुई है और तो अलग बात है शमशान घार तथा कबरिस्तान पर स्ववो को जलाने या दफनाने के लिए एतनी लंबी लाइने है कि टोकन मिल रहा है देश में ये असंभव आदर्नी मोधी जी ने पहली बार मुमकिन किया है पिछले 24 घंटे में देश में करोना से संकर्वित होने वालों की संख्या जो आज तक नहीं थी एक लाख पचासी हजार के उपर चली गई ये तो वो आकड़े हैं जो सरकारी हैं और जिनकी टेस्टिंग हुई है वास्तवी काकड़े तो इससे कहीं ज़्यादा होंगे ग्रामीन चल गई बैस सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि पुरानी कहावत थी जब रोम जल रहा था तो नीरो वहां का राजा बासुरी बजा रहा था और आज हालात ये हैं कि जब हिंदुस्तान करोना के संक्रमण से जल रहा है उसका बीभत्र सुरूप है तो हमारे प्रधानमंती दीदी वो दीदी का गाना गा रहे हैं अभिने कर रहे हैं कटाक्ष कर रहे हैं और बंगाल में चुनाव प्रिचार के नाम पर एक सारी परंपराओं को तोड़ रहे हैं ठीक कहा लोगों ने मोदी है तो मुम्किन है आज तक कभी अस्पतालों में तो लाइन लगी थी पर आठ आठ गंटे एम्बुलेंस खड़ी रहें अस्पताल में दाखिल होने के लिए मरीज लोटाल दिये जाएं जगे ना हो लेकिन जराब बताएं मुझे क्या ये उचित नहीं है क्या ये सही नहीं है कि उत्तर प्रदेश सरकार के कैबिनेट पंती ने खुद कहा है कि ना एम्बुलेंस है ना कहीं से उनको मरीज का टेस्ट जो हो रहा है पांच पांच छे चे दिन में रिपोर्ट आ रही है और कैबिनेट मंती ने ये भी कहा ना दवाई है ना कोई ब्यवस्ता है पूरी अब्युस्ता है कि कैबिनेट मंती के उत्तर प्रदेश का बेयान है वहीं वहां के एम्पी ने कहा है कि शोर साब ने कि अमबार लगा हुआ है लाशों का कब्रिस्तान और समसान में मैं समस्ता हूं कि इस बीभतस्ता के लिए आज भारत के हालात के लिए अगर कोई जिम्मदार है तो भारत के प्रदानवंत्री आदनी मोदी जी और योगी जी पहले तो कह सकते थे कि हम करोना के लिए देश तैयार नहीं था एक साल पहले पर अब कैसे कह सकते हैं इनको एक साल का मौका मिला एक साल में तो अडानी के संपत 136 प्रत्सत्र जादा बढ़ गई इनके चाहने वाले सभी पूझी पतियों ने जो मोदी जी का नारा था आपदा में आउसर ढूंडो ढूंड लिया सब किस संपत्ति सैक्लों गुरा बढ़ गई पर भारत की आम जनता गरीब हो गई मैं यह जरू कहना चाहता हूं शर्म आनी चाहिए सरकार को ब्यूरो रिपोल्ट नियो जब भारत